नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों अगर आप भी Suryakumar Yadav को एक विस्फोटक बल्लेबाज मानते हो तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें। दोस्तों कोलंबो के आर प्रेमदासा स्टेडियम में भारत और श्रीलंका के बीच तीसरा और आखिरी वनडे मुकाबला खेला गया। टॉस जीतकर भारतीय टीम ने पहले बल्लेबाजी की। पहले बल्लेबाजी करते हुए भारतीय टीम ने दो सौ पचास रनों का लक्ष्य रखा, लेकिन उनके बड़े विकेट भी जल्दी गिर गए थे। इसी दौरान मैदान पर ऐसा हादसा हुआ जिसे देखने वालों की आंखें खुली की खुली रह गई। दरअसल मामला तेईसवें ओवर का है, जब Suryakumar Yadav को बड़ा जीवनदान मिला। दरअसल ओवर की जिम्मेदारी जया विक्रमा संभाल रहे थे। पहली ही गेंद पर भारतीय बल्लेबाज ने स्वीप शॉट खेला, लेकिन गेंद और बल्ले का कोई कनेक्शन नहीं हुआ। पैड पर बॉल लगते ही श्रीलंकाई खिलाड़ियों ने जोरदार अपील की, जिसके बाद कुमार धर्मसेना ने उंगली उठाने में कोई भी देरी नहीं की। अपने साथी बल्लेबाज मनीष पांडे से सलाह लेकर सूर्य ने डी आर एस लेने में कोई गलती नहीं की। काफी देर के इंतजार के बाद बॉल ट्रैकिंग आया और उसमें दिखा कि गेंद ऑफ स्टंप के बाहर गिरने के बाद विकेट पर गिरी। बिग स्क्रीन पर यह देखने के बावजूद श्रीलंकाई खिलाड़ी खुशी से झूमने लगे। मैदान का माहौल देख सूर्यकुमार पवेलियन की ओर बढ़े ही थे कि अंपायर ने उन्हें रोका और अपना फैसला बदलते हुए not out करार दिया। हालांकि श्रीलंका का रिव्यू रिटेन भी हो गया। शायद श्रीलंकाई खिलाड़ियों को नियमों का अंदाजा नहीं था। बता दें बारिश की वजह से कोलंबो में काफी देर तक मैच थमा रहा। पिच को हालांकि कवर से तुरंत ढका गया। वहीं बारिश की वजह से टाइम बर्बाद होने से इस मैच को सैंतालीस ओवर का कर दिया गया था। दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। ज्यादा जानकारी और Cricket की अन्य तमाम खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।